film findings में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में
हम 2018 की horror movie की बात करेंगे।
फिल्म look away आए शुरू करें। इस वीडियो को लाइक करें, ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। फिल्म की शुरुआत दो जुड़वां बच्चों के सोनोग्राम से होती है। ये पूरी तरह से नॉर्मल लगता है, लेकिन अचानक बच्चों में से एक अधिक आक्रामक हो जाता है और यह एक बुरे सपने में बदल जाता है। अब हम वर्तमान में जाते हैं और मारिया से परिचित होते हैं। हम उसे शीशे के सामने हाई स्कूल के लिए तैयार होते हुए देखते हैं। उसका जीवन बहुत बोरिंग है। मारिया नाश्ते के लिए नीचे आती है और उसका परिवार चुपचाप खाना खाता है। कोई बात नहीं कर रहा है और यह बहुत स्ट्रेसफुल है। मारिया फिर स्कूल जाने के लिए निकलती है। जैसे ही वह अपना घर छोड़ती है, मारिया एक सिगरेट जलाती है और उसकी मुलाकात एक दूसरी लड़की से होती है। ये छात्रा मारिया के प्रति बहुत स्ट्रिक्ट है, लेकिन उसे पहले ही उसकी आदत हो चुकी है। स्कूल में कोई उससे बात नहीं करता और न उसकी परवाह करता है। जब मारिया स्कूल जाने के लिए बस में चढ़ती है तो तुरंत छात्रों द्वारा उसे शुरू कर दिया जाता है।
परेशान करना।
उसके साथ कोई समय नहीं बिताना चाहते हैं और बिना किसी कारण के उससे गुस्से में हैं। उसकी वैसे एक दोस्त है, वैसे वे खास दोस्त नहीं हैं। मारिया अक्सर लिली नाम की लड़की के साथ वक्त बिताती हैं। वह मारिया के प्रति कोई रुचि नहीं रखती और वह ज़्यादातर उसका इस्तेमाल करती है। मारिया अक्सर स्कूल में अकेले समय बिताती हैं। वह सिर्फ अपने हेडफोन लगाती है और संगीत सुनती है। उसे लिली से बहुत जलन भी होती है। लिली स्कूल में काफ़ी लोकप्रिय है और उसका एक बॉयफ्रेंड भी है। इस लड़के का नाम सीन है और वो मारिया का क्रश है।
मारिया को सीन के साथ लिली को देखना अच्छा नहीं लगता है।
है और वह बहुत ईर्ष्या करती है। जब मारिया घर वापस जाती है तो उसे अपने माता पिता के साथ एक और रात का खाना सहना पड़ता है। वह अक्सर घर पर बहुत शांत और अपने में ही रहती है, क्योंकि वह उनके साथ कंफर्टेबल महसूस नहीं करती। उसके पिता डैन दूर रहते हैं और अपना काम में बहुत समय लगाते हैं। वह एक प्लास्टिक सर्जन हैं और हर चीज़ के बारे में बहुत बारीकी से जानने वाले व्यक्ति हैं। वह सब कुछ परफेक्ट होने की उम्मीद रखता है, जो मारिया पर बहुत दबाव डालता है। वहीं उसकी माँ एमी मानसिक रूप से काफ़ी अस्थिर है। उसे हर समय बुरे सपने आते रहते हैं और साथ ही डिप्रेशन में भी रहती है। एक अन्य महत्वपूर्ण विवरण यह है कि डैन लगातार अपनी पत्नी को धोखा दे रहा है और जबकि हर कोई यह जानता है, एमी को यह दिखावा करना पसंद है कि ऐसा नहीं हो रहा है। कुल मिलाकर एक बहुत ही अस्थिर गृहस्थी। अब रात के खाने के टाइम मारिया को अपनी माँ की दोस्तों और उनकी योजनाओं के बारे में बात करते हुए सुनना है। एमी अपनी बेटी की मदद करने की कोशिश कर रही है और उसे एक लड़के के साथ सेट करना चाहती है। वह सोचती है कि मारिया कुछ दोस्तों की मदद मांग सकती है। प्रॉम भी आने वाला है, इसलिए उसे डेट चाहिए। मारिया वास्तव में इस विचार के खिलाफ है और वह अपनी मां को रुकने के लिए कहती है। उसके पिता डैन भी इसमें शामिल होने लगते हैं और मारिया को बस अकेला महसूस होता है। आखिरकार मारिया अब और अपना गुस्सा नहीं रोक सकती। वह अपनी मां पर गुस्सा होती है और खाने की मेज छोड़ देती है। डैन भी अपनी बेटी के बारे में बहुत चिंतित है, लेकिन इसलिए नहीं कि वह परवाह करता है, बल्कि इसलिए कि वह एक शर्मिंदगी है। वह उसके बारे में बात करता है कि उसका कोई दोस्त नहीं है और न कोई सोशल लाइफ है और कैसे वह जीवन में कहीं नहीं जा रही है। मारिया ये सब सुनती है और अब वो और भी परेशान है।
वह अपने कमरे में जाती है और बस खुद को आईने में देखती है। जल्द ही उसने फ्रेम में कुछ नोटिस किया। वह जो पाती है वह उसके लिए काफ़ी आश्चर्यजनक है। उसे एक पुराना सोनोग्राम मिलता है। ये सोनोग्राम जुड़वा बच्चों की एक जोड़ी दिखाता है। मारिया को नहीं पता कि इसका क्या करना है, इसलिए वह इसे नज़रअंदाज कर देती है। वह फिर बाथरूम जाती है और शॉवर के बाद कुछ समय अकेले बिताती है। मारिया को अचानक आश्चर्य होता है जब शीशे में उसका अपना रिफ्लेक्शन अपने आप चलता है। वह पूरी तरह से डर जाती है और ज़मीन पर गिर जाती है। मारिया टॉयलेट के पीछे छिप जाती है और फिर दोबारा शीशे को चेक करने जाती है। मारिया डरी हुई है और ये देखने की कोशिश करती है कि क्या ये सिर्फ उसका वहम है। वह आईने को पोंछ देती है और उसका रिफ्लेक्शन उसे देखकर मुस्कुराता है। मारिया पूरी तरह से डर जाती है और बाथरूम से निकल जाती है। अगली सुबह वह अभी भी परेशान है और अपने माता पिता से कुछ मदद और सलाह लेना चाहती है। वह नीचे जाती है और अपने पिता से बात करने की कोशिश करती है जबकि उसकी मां नाश्ता तैयार करती है। उसके पिता डैन के बीच उसे उसकी बात पूरी नहीं करने देते। वह उसकी बात भी नहीं सुनता, वह केवल उसके रूप रंग पर ध्यान केंद्रित करता है, सोचता है कि वह भयानक दिखती है और वो उस तरह से स्कूल नहीं जा सकती, और सोचता है कि उसे नींद नहीं आई, इसलिए ये सबसे अच्छा होगा यदि वह ऊपर जाकर कुछ मेकअप लगा ले। मारिया इस बात से दुखी है कि उसके पिता को उसकी समस्याओं में कोई दिलचस्पी नहीं है। वह अपने बालों को ब्रश करने और कुछ मेकअप लगाने के लिए ऊपर बाथरूम में जाती है। हम देखते हैं कि उसका रिफ्लेक्शन सिंक से थोड़ा बाहर है, ये वास्तव में अपने आप चल रहा है। मारिया को कुछ भी गलत नज़र नहीं आता और वह हमेशा की तरह स्कूल जाती है। मार्क, मैन बॉय जो मारिया को धमकाना पसंद करता है, स्कूल बस के पास उसका इंतजार कर रहा है। उसके चेहरे पर बहुत ही खौफनाक मुस्कान है और मारिया उससे डरती है। अचानक लिली एक नई कार में आती है और मारिया को सवारी देती है। लिली मारिया को अपनी चीज़ों के बारे में शेखी करना पसंद करती है और वे उसके प्रेमी सीन को लेने जाते हैं। मारिया को पीछे की सीट पर बैठना है और उसके क्रश को सामने आते देखती है। जब वे स्कूल जाते हैं, मारिया अभी भी सीन और लिली के साथ घूम रही है, लेकिन जल्द ही वे मार्क द बुली से टकरा जाती हैं। वह मारिया को जमीन पर गिरा देता है और सबके सामने उस पर हंसने लगता है। सीन मदद के लिए आगे आता है और मार्क के साथ बहस करता है। मारिया ने नोटिस किया कि कैसे शॉन ने उसकी रक्षा की और उसे वह पसंद आया। स्कूल के बाद मारिया घर लौटती है और वह फिर से बहुत दुखी होती है। वह एक आवाज़ सुनती है और डर जाती है, लेकिन उसकी तरफ जाती है। जल्द ही वह बाथरूम में पहुंचती है और शीशे के सामने उसका रिफ्लेक्शन होता है। इस बार उसका रिफ्लेक्शन उससे बात कर रहा है और मारिया डर गई है। ये रिफ्लेक्शन खुद को एम कहता है और वह दिखने में मारिया के समान है, लेकिन उसका स्वभाव बिल्कुल अलग है। मारिया उससे बात करती है और एम बताता है कि वह हमेशा यहाँ मारिया के साथ है, वह जहाँ भी जाती है हर रिफ्लेक्शन में होती है।
मारिया के पास एम की उत्पत्ति के बारे में बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन उसे उसका जवाब नहीं मिलता है, और वह सिर्फ मारिया से पूछती है कि वह क्या चाहती है क्योंकि एराम को खुद पर भरोसा है। एराम वादा करती है कि अगर कुछ बुरा होता है तो वह मारिया की मदद करेगी और बदला लेगी। मारिया एराम से कहती है कि वह सुंदर है, लेकिन एराम ने उसे नहीं, हम सुंदर हैं, और संकेत दिखाते हुए कहा कि वह उससे बात करना पसंद करती है। अगले दिन मारिया बहुत अलग है। नाश्ते में उसके माता पिता तुरंत ध्यान देते हैं कि वह बहुत अधिक सकारात्मक है। उसके पिता ने देखा कि वह अच्छी दिख रही है और वह उससे कहता है कि उसे उस पर गर्व है। मारिया ने तब अपने माता पिता से घोषणा की कि वह विंटर प्रोम डांस में जा रही है। इस खबर से उसके माता पिता दोनों असल में खुश हैं और मारिया ने सोशलाइज होने का फैसला किया है। स्कूल में वह लिली और सीन के साथ बात करने जाती है। मारिया चाहती है कि लिली उसे आइस स्केट करना सिखाए और उसके दोनों दोस्त हैरान हैं कि वह कितनी बदल गई है। मारिया अभी भी उनके रिश्ते से बहुत ईर्ष्या करती है और एम ने इस पर ध्यान दिया और वह अपने पिता के साथ एक दिन बिताती है। वह सबसे पहले उसके क्लिनिक में पहुंचती है। मारिया ने यह भी नोटिस किया कि उसकी एक प्रेमिका ऑफिस में है। उसके काम खत्म होने के बाद मारिया और उसके पिता डैन एक फिल्म देखने जाते हैं। उनका रिश्ता बहुत तनावपूर्ण है, लेकिन मारिया कोशिश करना चाहती हैं। फिल्म के बाद वे मार्क और उसके दोस्तों से टकराते हैं और मार्क ये दिखावा करने की कोशिश करता है कि वह और मारिया दोस्त हैं, और यह एक अजीब स्थिति है। घर जाते समय डैन मारिया से कहता है कि वह बहुत जल्द उसे जन्मदिन का तोहफा देना चाहता है। उसी रात मारिया एक बार फिर एम से बात करने जाती है। अगले दिन मारिया को और भी भयानक खबर मिलती है। उसके पिता का जन्मदिन के उपहार का विचार मारिया को एक प्लास्टिक सर्जरी देना था ताकि वह अब अच्छी दिखे। मारिया बिल्कुल हतप्रभ है और रन आउट हो जाती है। इसके बाद वह एराम से और भी बात करती है। एम सभी पर बहुत गुस्सा है और हर कीमत पर मारिया की रक्षा करना चाहती है। एम के साथ बात करने से मारिया काफ़ी बेहतर और अधिक सुरक्षित महसूस करती है। जल्द ही उसकी मां ने नोटिस किया कि उसकी बेटी के साथ कुछ गलत है। वह सामान्य से भी अधिक अजीब व्यवहार कर रही है। डैन अब मारिया से बात नहीं करना चाहता है और एमी को बस से जाने देने के लिए कहता है। स्कूल में लिली और मारिया एक साथ स्केटिंग सीखते हैं। मारिया बहुत अच्छी नहीं है और जल्द ही वह गिर जाती है और उठ नहीं पाती। लिली वास्तव में एक बुरी व्यक्ति है, इसलिए वह मारिया का मजाक उड़ाती है और चली जाती है। मारिया को तब बर्फ पर पूरी तरह से अकेला छोड़ दिया जाता है। एम को अब अपने आसपास के सभी लोगों पर और भी गुस्सा आता है। वह मारिया से कहती है कि वह खास है और प्यार की हकदार है, लेकिन सबसे बुरी बात तब होती है जब प्रोम डांस आता है। मारिया पर उसके धमकाने वाले मार्क ने हमला किया और उसे सबके सामने घसीटा। वह पूरी तरह से टूट चुकी है और डरी हुई है, पूरी तरह से अकेला महसूस कर रही है और एक बार फिर एम से बात करने के लिए बाथरूम जाती है। इस बार वह शीशे को छूती है और एराम के साथ जगह बदल लेती है। मारिया अब आईने में है जबकि एम का उसके शरीर पर नियंत्रण है। इस बीच एमी को जन्म देने के बारे में एक भयानक दुस्वप्न आता है। चूंकि एम अब नियंत्रण में है, इसलिए स्कूल में चीजें वास्तव में अजीब हो जाती हैं। एराम कॉन्फिडेंट और मोहक है। जब मार्क उसे धमकाने की कोशिश करता है तो एम वापस लड़ती है और उसे डराती है। एम तब अपनी मां की मदद करने की कोशिश करती है, इसलिए वह उसे डैन के एक प्रेमी से मिलवाती है।
ये सब एराम की अपनी मां को उसके पिता पर नाराज करने की योजना है। मारिया को ये पसंद नहीं है कि उसने अपने माता पिता के साथ क्या किया है और वह चाहती है कि वह रुक जाए। एराम तय करती है कि मारिया के साथ जिसने भी बुरा किया उसके लिए उन सभी को दंडित किया जाए। एम मार्क से बदला लेने का फैसला करती है, इसलिए वह उसके लिए जाल बिछाकर उसका पैर तोड़ देती है। इसके तुरंत बाद एराम खुद को आइस स्केटिंग करना सिखाती है और फिर लिली के साथ अभ्यास करने जाती है। एराम लिली को शर्मिंदा करती है और उसे गिरा देती है। बर्फ में लिली के सिर पर इतनी जोर से चोट लगती है और वह मर जाती है। उसी रात मारिया पूरी तरह गुस्से में और दहशत में है। वह एम के साथ वापस जाना चाहती है क्योंकि वह जो कर रही है वह बहुत भयानक है, लेकिन एम मना कर देती है और अपनी योजना के साथ जारी रहती है। कुछ दिनों के बाद एराम और सीन एक साथ पार्टी करना शुरू करते हैं। वह पूरी तरह से अलग व्यक्ति है, वह पीती है और धूम्रपान करती है। वे एक मोटल में एक साथ समय बिताते हैं और जल्द ही सीन को एक कॉल आता है। पुलिस उसे बुला रही है और वे चाहते हैं कि वह और मारिया दोनों स्टेशन आएं। वह जाने से मना कर देती है और शॉन उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है। गुस्से में आकर उसने बोतल से उसके सिर पर वार कर दिया। दुर्घटना से शॉन की भी मौत हो जाती है। वो ऐसा नहीं करना चाहती थी और अब वह और मारिया दोनों तबाह हो गए हैं। एमी को बच्चे को जन्म देने के और भी सपने आते हैं। तब ये पता चलता है कि मारिया वास्तव में एक जुड़वां थी और जब ये जुड़वां पैदा हुए तो डैन ने इसे मार डाला क्योंकि यह विकृत थी। एमी का दिल टूट गया था और वह इसे कभी नहीं भूली। एम डैन से बात करने जाती है। वह अभी भी अपने कार्यालय में है और वह उससे पूछती है कि अगर वह विकृत या बदसूरत दिखती है तो क्या वह उसकी देखभाल करेगा। वह उस सवाल का जवाब नहीं दे सका, लेकिन थोड़ी देर बाद कहता है कि उसके पास एक विकृत बच्चा नहीं हो सकता। फिर वह डैन को भी मार देती है। वह उस पर भड़की हुई है और अब उसने आखिरकार अपना बदला ले लिया है। हत्या के बाद
एराम अब मारिया को नहीं देख सकती है।
और वह अपनी मां के घर वापस चली जाती है। ऐसा लगता है कि अब मारिया और एराम एक ही शरीर साझा करते हैं और उनका भविष्य किसी को भी नहीं पता है। इस वीडियो को लाइक करें, ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। देखने के लिए धन्यवाद। कृपया पसंद करें, सब्सक्राइब करें और नए film findings वीडियो देखने के लिए घंटी के बटन पर क्लिक करें।